नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, हर दिन की तरह हम कुछ ना कुछ नया सीखते हैं, तो आज मैं आप लोग लाया हूँ कुछ ऐसे छोटे-छोटे शब्द जिनको हम अपनी रोज़ाना लाइफ में बोलते ही हैं। तो चलिए देर नहीं करते, देखते हैं इस वीडियो को और सीखते हैं उन छोटे-छोटे शब्द को जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं। दोस्तों, हो सकता है इन छोटे-छोटे शब्द को अंग्रेजी में क्या कहते हैं आपको आता होगा। यदि आपको आता है तो ये आपके लिए एक रिवीजन है, और यदि यह आपको नहीं आता तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। तो चलिए देखते हैं। पहला वर्ड है बुद्धिमान व्यक्ति, जिसको इंग्लिश में वाइसमैन कहते हैं। W I S E wise, M A N man, wise man. Wise man मतलब बुद्धिमान व्यक्ति। बुद्धिमत्ता, बुद्धि, जिसको इंग्लिश में विजडम कहते हैं। W I S D O M wisdom. Wisdom मतलब बुद्धिमत्ता या फिर बुद्धि। गहरा, जिसको इंग्लिश में डीप कहते हैं। D double E P deep, deep मतलब गहरा। गहराई, गहराई को इंग्लिश में डेप्थ कहते हैं। D E P T H depth, depth मतलब गहराई। नदी, नदी को इंग्लिश में रिवर कहते हैं। R I V E R river, river मतलब नदी। नदी का किनारा, नदी का किनारा को इंग्लिश में बैंक कहते हैं। B A N K bank, bank मतलब नदी का किनारा। और दोस्तों बैंक को हिंदी में हम लोग भरोसा भी कहते हैं। समुद्र का किनारा, समुद्र का किनारा को इंग्लिश में बीच कहते हैं। B E A C H beach, beach मतलब समुद्र का किनारा। समुद्र तट, समुद्र तट को इंग्लिश में सी शोर कहते हैं। S E A C S H O R E shore, sea shore मतलब समुद्र तट। देखना, जिसको इंग्लिश में सी कहते हैं। S double E see, see मतलब देखना। वह या फिर उसे, जिसको इंग्लिश में हम लोग सी कहते हैं। एस एच ई सी, इसका प्रयोग हम लड़कियों के लिए करते हैं। वह, उसे, जिसको इंग्लिश में ही कहते हैं, और इसका प्रयोग हम लड़कों के लिए करते हैं। देवता या फिर भगवान, जिसको इंग्लिश में गॉड कहते हैं। G O D God, God मतलब देवता या फिर भगवान। देवी, जिसको इंग्लिश में गॉडेस कहते हैं। G O double D E double S goddess, goddess मतलब देवी। मूर्ख, मूर्ख को इंग्लिश में फुलिश कहते हैं। F double O L I S H foolish, foolish मतलब मूर्ख। आलसी, आलसी को इंग्लिश में लेजी कहते हैं। L A Z Y lazy, lazy मतलब आलसी। सक्रिय, सक्रिय को इंग्लिश में एक्टिव कहते हैं। A C T I V E active, active मतलब सक्रिय। चोट, जिसको इंग्लिश में इंजरी कहते हैं। I N J U R Y injury, injury मतलब चोट।
हवाई अड्डा, जिसको इंग्लिश में एयरपोर्ट कहते हैं, A I R P O R T airport. Airport मतलब हवाई अड्डा। ऊपर, ऊपर को इंग्लिश में अप कहते हैं। नीचे, नीचे को इंग्लिश में डाउन कहते हैं, D O W N down. Down मतलब नीचे। पूंछ, पूंछ को इंग्लिश में टेल कहते हैं, T A I L tail. Tail मतलब पूंछ। कथा या फिर कहानी, जिसको इंग्लिश में टेल कहते हैं, T A L E tale. सुनना या फिर कहना, जिसको इंग्लिश में टेल कहते हैं, T E double L tell. Tell मतलब सुनना या फिर कहना। ऊंचा या फिर लंबा, जिसको इंग्लिश में टॉल कहते हैं, T A double L tall. Tall मतलब ऊंचा या फिर लंबा। बौना, बौना को इंग्लिश में ड्वार्फ कहते हैं, D W A R F dwarf. Dwarf मतलब बौना। लंबा, जिसको इंग्लिश में लॉन्ग कहते हैं, L O N G long. Long मतलब लंबा।
दोस्तों, यदि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए।